सोन भद्र के मयोरपूर में चल रहे रामलीला मंचन के नोवे दिन रामलीला मंचन के दोरान प्रभुश्री राम द्वारा माता सीता को कुटिया में ना दे सीता श्री राम द्वारा विलाप किया जाता है दंडक वन से सीता का पता लगते वक्त रास्ते में श्री राम से जटायू मिलता है जटायू द्वारा बताया जाता है कि रावन ने माता सीता का हरन किया है यह बता कर जटायू की मृत्यू हो जाती है मृज जटायों का अंतिम संसकार प्रभू श्री राम अपने हातों से कर आगे बढ़ते हैं जंगलो विच्रन करकिस किंदा परवत पहुचते हैं जहां सुग्रीव को शंका होती है शंका मिटाने के लिए सुग्रीव हनुमान जी को भेजता है हनुमान जी द्वारा प्रभू श्री राम से वनो विच्रन के बारे में पूछा जाता है हनुमान जी श्री राम लक्ष्मन को सुग्रीव के दर्बार में ले जाते हैं श्री राम द्वारा सुग्रीव का चिंतित होने कार्म पूछा जाता है सुग्रीव द्वारा बाली कात्या चार को बताया जाता है श्री राम के कहने पर सुग्रीव बाली से युद करने जाते हैं लेकिन युद में बाली सुग्रीव पर भारी पड़ता है सुग्रीव जाकर बताते हैं आपने बाली को क्यों नहीं मारा तब प्रभु श्री राम जी कहते हैं तुम दोनों एक जैसे लगते हो। इसलिए नहीं मारा। तुम स्वयम दुबारा जाओ। बताया जाता है कि वीरगती की खबर सुन रावन द्वारा मेगनात को अशोक वाटिका में भेजता है मेगनात द्वारा हनुमान जी को बांध कर रावन दर्बार लाया जाता है रावन दर्बार में हनुमान जी के पोंच में आग लगा दी जाती है पोंच में आग देख हनु मान जी क्रोधित हो जाते हैं और पूरे लंका पूरी को जला कर राख कर देते हैं इस दोरान राम लेला का मनुरम मंचन देखने के लिए हजारों की संख्या में श्रधालू देर रात तक रडड़ते रहे पूरे लंचाने अतर बचाया है विद्ताब मैं भी चाता हूं खुषच बनेरे को पकड कर आपके स्कालाता हूं खुबार कहलाता हूं याला में का भता बरे किया हो श्रधा थी है जो भने से भचा मेरे समाल जाए बनरे तेरे पे काल मट राया है चल देखते किसके कर मट राया है तेरा या मेरा आज ये भेच्णा होई जाएगा चल लुजब कर आ कच्छु मारे सी कच्छु मर्द सी कच्छु कमिलाय सी धूरी कच्छु मुनी जाए तुकारयों यभु मर्गट लभु पता बदबत बंदरे मुझे पे सितम के उठाया है चल लुजब कर आज बंदरे मट अलस जाए तुको में है तुको कर दो लुजब के प्तु कर लुजब करेंगर पाने किलिये बंदरे बंदरे बाल्ट बंदरे पाने छेविर सी कच्छु मुआ ये श्युब कर लिझे वर्ट बंद कर इनवर्धि बंदर फिर 11 ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद